आज इस video में मैं ऐसे tips and ट्रिक लेके आई हूँ जिसे यूज़ करके आप भी अपनी लाइफ को आसान बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Vlogger pratibha, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं लेके आई हूँ फिर से बहुत ही अच्छे अच्छे video जिसे जानकर आपको लगेगा कि काश मुझे ये पहले ही पता होता। और हाँ फ्रेंड्स, video को आपको पूरा देखना है, स्किप मत करिएगा। अगर आपने स्किप कर करके देखा तो आप समझ नहीं पाएंगे कि मैंने video में क्या-क्या बताया है और उस tips and trick को आप अपने घर और किचन में यूज़ नहीं कर पाएंगे, इसलिए video को आप पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और सबसे ज़रूरी बात मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिए, video को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बहुत useful information tips and trick मैं इस चैनल पर देती हूँ, video में देती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का पहला video. जैसा कि गर्मी का सीज़न चल रहा है तो इसमें सबसे ज़्यादा हम खाते हैं प्याज, और खाना भी चाहिए क्योंकि प्याज से खाने से हमें लू नहीं लगता है। बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जो प्याज से नहीं होती है, बट स्पेशली गर्मी के दिनों में प्याज हम ज़्यादा खाते हैं और इसे ज़्यादा अमाउंट में लेके आते हैं, कम नहीं लाते हैं, ज़्यादा अमाउंट में ही एक बार हम लेके आते हैं। फिर क्या होता है, धीरे धीरे कभी आप देखोगे तो ये सड़ने लगता है, कहीं कहीं से कुछ प्याज जो है वो एकदम ख़राब हो जाते हैं। तो यहाँ मैं आपको बहुत ही बढ़िया एक टिप एंड ट्रिक बता रही हूँ जिसकी मदद से आपका जो अनियन है वो वन मंथ तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। जब आप सभी अपने घर में अनियन लाते होंगे, प्याज लाते होंगे, तो ऐसे सिंपल किसी डलिए में रख देते होंगे। ऐसा हम नॉर्मली करते हैं, एक डलिए में रख देते हैं, बट सिंपल ऐसे ही हमें डलिए में नहीं रखना है, हमें यूज़ करना है यहाँ पे इस तरीके के पेपर का। तो ये वाले जो पेपर मैं आपको दिखा रही हूँ ये मार्केट से बहुत ईजिली मिलता है, क्योंकि जब हम सब्जियाँ लेने जाते हैं तो आजकल इसी पेपर वाले बैग में ही हमें सब्जियाँ मिलती हैं। कहीं कहीं पे प्लास्टिक तो पूरी तरीके से बंद हो गया है और होना भी चाहिए। तो चलिए मैं आपको यहाँ बताती हूँ, इस पेपर बैग का मैं यूज़ कर रही हूँ अनियन रखने में। ये बहुत काम का पेपर है, इसका रख के आप अनियन को वन मंथ तक स्टोर कर सकते हो। और अगर आपके पास घर में ये वाले पेपर नहीं आते हैं ना, तो आप न्यूज़पेपर का भी यूज़ कर सकते हो, घबराने की बात नहीं है। मैं अल्टरनेट भी आपको एक बता देती हूँ कि आप न्यूज़पेपर का भी यूज़ कर सकते हो, बट ईज़िली मेरे घर में ना ये ज़्यादा आते हैं तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। तो इसको रखने के बाद अच्छे से मैं इसके ऊपर रखूँगी सारे प्याज। इस तरीके से पेपर रखने से ये नमी को एब्जॉर्ब करता रहता है और लंबे टाइम तक हम अनियन को स्टोर कर सकते हैं। इसके बाद आपको ले लेना है यहाँ पे न्यूज़पेपर एंड इसके चार से पांच छोटे-छोटे टुकड़े गोले बना देने हैं आपको, और बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा स्पेस दे के इसको रख देना है। इससे रखने से भी क्या होगा कि जो नमी है वो एब्जॉर्ब कर लेगा पेपर एंड आपके जो अनियन है, प्याज है, वो काफ़ी लंबे समय तक स्टोर हो सकते हैं, वन मंथ तक या उससे ज़्यादा भी। तो कैसी लगी टिप ज़रूर बताइएगा। चलिए चलते हैं अपने दूसरे video की तरफ। दूसरा video है वो है कप को लेके, जिसमें हम चाय पीते हैं। तो क्या होता है, मार्केट से हम कोई बढ़िया बढ़िया कप लेके आते हैं, महंगे महंगे कप लेके आते हैं, बट क्या होता है, कुछ समय बाद पीते पीते उसमें ना गंदगी सी जम जाती है, जो कि हाथ से आप मांजते हो कितने भी कप वगैरह बर्तन, बट ये नहीं साफ़ होता है।
तो अगर
अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही है तो मैं यहाँ बहुत अच्छा जुगाड़ू टिप लेके आई हूँ। आपको ले लेना है टूथपेस्ट। जी हाँ, जिससे आप ब्रश करते हो। मैंने यहाँ ये वाले लिए हुए हैं, आप कोई भी ले सकते हो, ऐसा जन नहीं है कि ये दंत कांति आपको लेना है, कोई भी जो भी आप पेस्ट करते हो वो ले लो।
और इस
इसके बाद हमको क्या करना है, जो पेस्ट है उसको कप के अंदर डाल देना है एंड थोड़ा बाहर भी लगा देना है। और जहाँ जहाँ आपका कालापन हो गया है कप में, वहाँ वहाँ अच्छे से आप उसका हल्के हाथों से मसाज करके बस एक मिनट के लिए छोड़ दो। इसके बाद इसको बहुत अच्छे से जिससे आप मांजते हो बर्तन उससे मांज लो। और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना अच्छे से क्लीन हो गया है।
तो मैं टिप बता रही हूँ, ये आप ग्लास के साथ भी कर सकते हो। जो ग्लास के कप होते हैं, शीशे के कप होते हैं या फिर शीशे के जो ग्लास होते हैं, उसमें भी आप देखोगे ना इस तरीके से दाग पड़ जाता है, जो किसी गेस्ट के सामने भी देने में हमें शर्म आती है कि कितना दाग पड़ गया इसमें। गर्म पानी करो, कुछ भी करो, धोने के बाद इसमें ऐसे ही दाग पड़े ही रहते हैं। आपके साथ भी ये प्रॉब्लम होती होगी, तो यहाँ वही मैं आपको टिप बता रही हूँ कि आपको टूथपेस्ट लगा देना है। और इस कप में भी, ग्लास वाले कप में भी मैं लगा के एक मिनट के लिए छोड़ दूँगी और इसे मांजने, जिससे आप बर्तन मांजते हो उसे अच्छे से मांज लेंगे। और अब मैंने दोनों कप को ही अच्छे से धो लिया है, तो ये देखिए अब देख सकते हैं आप कि कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल जैसे लग रहा है मैं मार्केट से अभी-अभी लेके आई हूँ। कितने अच्छे से इसमें शाइन आ गई है, चमक आ गई है। और जो इसका वाइट कलर था वो प्योर वाइट कलर ही दिख रहा है, कोई और इसमें दाग धब्बे नहीं दिख रहे हैं, आप देख ही रहे होंगे। अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही हो ना तो आप ये वाले टिप ज़रूर अपनाना, बहुत काम के हैं।
एंड यहाँ जो भी मैं टिप बताती हूँ वो मेरा यूज़ किया हुआ रहता है। तो कैसी लगी आपको टिप ज़रूर बताइएगा। तो चलिए चलते हैं अपने तीसरे वीडियो की तरफ।
तीसरा वीडियो है वो है गर्मियों में बहुत सारे मच्छर लगते हैं। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम गर्मियों में ही होती है। ठंडे में तो इतने मॉस्किटो मच्छर वगैरह नहीं लगते हैं, बट गर्मियों में बहुत ज़्यादा ये बढ़ जाते हैं। एंड डेंगू के भी मच्छर आजकल तो फैल गए हैं, डेंगू भी हो रहा है लोगों को, बच्चों को।
तो यहाँ मैं आपको लेमन के साथ बहुत अच्छा एक टिप बता रही हूँ जो इन सब परेशानियों से आप दूर कर सकते हो। ले लेना है आपको एक लेमन और उसको अच्छे से आधा आधा बीच से काट दीजिए, ठीक है। देखिए इस तरीके से ले लिया है। एक लेमन का यूज़ नहीं करना है, करना है हमें सिर्फ हाफ लेमन का, ठीक है। हाफ लेमन आप ले लीजिए। एंड इसके बाद मैं जो दूसरा चीज़ ले रही हूँ वो है लौंग। जी हाँ, लौंग का यूज़ करना है। लौंग तो आप सबके किचन में होता ही होता है एंड नींबू भी मिल ही जाता है, तो कोई ऐसी चीज़ मैं नहीं बता रही हूँ जो कि आप नहीं ले सकते हो या नहीं मिलता है।
एंड हमें यहाँ ज़्यादा लौंग की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पाँच से छः लौंग ही चाहिए, इससे हमारा काम बन जाएगा। और जो ये लौंग मैंने पाँच से छः निकाल दी है, अब इसे मैं लेमन में लगा दूँगी, देखिए इस तरीके से। और ध्यान रहे जो आप लौंग ले रहे हो वो फूल वाला ही हो, पतले वाले ना हो। और इसको इस तरीके से ना आप धीरे धीरे अगर उसमें गाड़ेंगे तो आराम से उसके अंदर चला जाता है। और थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस करके आप सारे पाँच से छः लौंग जो है उसको लगा दो। जो मैं आपको टिप बता रही हूँ वो प्योरली होममेड टिप है, होममेड जुगाड़ इसे आप कह सकते हो। मार्केट से आपको कोई भी स्प्रे, आजकल तो बहुत सारे मच्छर भगाने के लिए स्प्रे एंड अगरबत्ती वगैरह आ रहे हैं, तो आपको कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है। होममेड ये वाले टिप अपनाइए और घर से मच्छर मक्खी को बाहर कर दीजिए, बिल्कुल घर में कभी नहीं आएगा। तो जहाँ ज़्यादा मच्छर आते हैं या अपने बेडरूम में आप इसको कॉर्नर में कहीं रख दीजिए, तो वहाँ अगर आप रख देंगे तो मच्छर मक्खियाँ बिल्कुल भी नहीं आएंगी। और आपको गुड नाइट वगैरह जलाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि गुड नाइट की स्मेल जो है वो हमारे बच्चे एंड हमारे लिए हेल्थ के लिए वो अच्छा नहीं है। तो ये वाले टिप अपनाइए और घर से मच्छर को बाहर कर दीजिए। तो कैसी लगी टिप ज़रूर बताइए। तो यहाँ जो मेरा आखिरी टिप है वो है मैदा, बेसन, इस तरीके की चीज़ें हम अपने घर में रखते हैं और काफ़ी दिन तक स्टोर करके रखते हैं, क्योंकि ये सब जो चीज़ें हैं वो जल्दी जल्दी बनने वाली तो है नहीं, इसे हम कभी-कभी यूज़ करते हैं, तो ज़्यादा दिन के लिए इसे स्टोर हम करके रखते हैं। बट इसमें क्या होता है ना, कभी-कभी आप देखोगे कि कीड़े लग जाते हैं, घून लग जाते हैं। तो इन सब से निजात पाने के लिए मैं यहाँ आपको एक टिप बता रही हूँ, बहुत बढ़िया टिप है, मैंने ये यूज़ किया हुआ है। आपको ले लेना है बड़ी इलायची, बड़ी इलायची सबके घर में होता ही है और ज़्यादा नहीं लेना है, ओनली वन ले लीजिए और इसको डाल दीजिए बेसन के अंदर और अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। ये प्रोसेस आप मैदे के साथ भी कर सकते हैं और ऐसा करने से आप मैदा और बेसन को काफ़ी लंबे टाइम तक स्टोर कर सकते हैं, उसमें कीड़े और घुन नहीं लगेंगे, ये मैं आपको गारंटी देती हूँ। तो इस टिप को आप ज़रूर आजमाइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको सारी टिप्स एंड ट्रिक अच्छी लगी होंगी। आप भी अपने घर और किचन में इसे यूज़ करिए और बन जाइए एक स्मार्ट हाउस वाइफ। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye and thanks for watching friends.